नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India, आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। शुरुआत करेंगे Good Morning India की खबरों की। गुजरात के भरूच जिले में स्थित कोविड केयर सेंटर में बड़ा हादसा हुआ है। देर रात कोविड सेंटर में भीषण आग लग गई। आग लगने के कारण यहां 12 लोगों की मौत हो गई है। आग लगने की घटना देर रात साढ़े बारह बजे के आसपास की बताई जा रही है। जिले के पटेल वेलफेयर अस्पताल में कोरोना मरीजों के लिए कोविड केयर सेंटर बनाया गया था। आग लगने के तुरंत बाद यहां भर्ती मरीजों को नजदीकी अस्पताल में शिफ्ट किया गया। हालांकि आग इतनी भीषण थी कि इसकी चपेट में कई लोग आ गए। पुलिस ने बताया कि आग की चपेट में आकर एक दर्जन लोगों की मौत हो गई है। आग किस वजह से लगी इसका पता अभी नहीं चल सका है। फिलहाल पुलिस प्रशासन मौके पर मौजूद है और लगातार कार्रवाई की जा रही है। देश में आज से 18 साल और उससे ज्यादा उम्र के लोगों के लिए टीकाकरण अभियान का तीसरा चरण शुरू होने जा रहा है, लेकिन कई राज्य सरकारों ने वैक्सीन की कमी का हवाला देकर 18 से 44 साल के लोगों को वैक्सीन लगाने से इनकार कर दिया। उनका कहना है कि वैक्सीन ही नहीं है तो अभियान कैसे शुरू करें। हालांकि कुछ राज्यों ने कुछ जिलों में टीकाकरण अभियान का तीसरा चरण शुरू करके अनुमति भी दी है। आइए जानते हैं कि देश के किन राज्यों में आज से 18 साल से ऊपर के लोगों को टीका लगेगा और कहां नहीं लग पाएगा। दिल्ली, पंजाब, मध्य प्रदेश, बिहार, तमिलनाडु, जम्मू कश्मीर, कर्नाटक, गोवा, उत्तराखंड, झारखंड, अरुणाचल प्रदेश ने कहा है कि उनके यहाँ वैक्सीन की कमी के कारण 1 मई के से तीसरे चरण का टीकाकरण शुरू नहीं हो पाएगा। उत्तर प्रदेश में बढ़ती कोरोना संक्रमण की रफ्तार पर काबू पाने के लिए लॉकडाउन लगाया गया, लेकिन लोगों ने कोरोना की दूसरी लहर में नियमों को जमकर तोड़ा है। तो वहीं गौतम बुद्ध नगर पुलिस ने जमकर कार्रवाई भी की है। पुलिस ने चालीस हजार लोगों का चालान किया, जिनसे 44 लाख रुपए का जुर्माना वसूला गया है, जबकि साल भर के वाहन चालान से चार दशमलव छह चार करोड़ की वसूली हुई है। कोरोना संकट के इस दौर में सड़कों पर पुलिस भी सक्रिय नजर आई और लॉकडाउन का उल्लंघन करने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई भी की जा रही है, जिसका ताजा उदाहरण है कि महज इस लॉकडाउन के दौरान नोएडा पुलिस ने चालीस हजार से ज्यादा लोगों का लॉकडाउन उल्लंघन का चालान किया, जिससे करीब 44 लाख रुपए का अर्थदंड वसूला गया। कोविड गाइडलाइन का पालन करवाने के लिए गौतम बुद्ध नगर पुलिस ने सख्ती से कार्रवाई की है। इसके तहत लॉकडाउन का उल्लंघन करने वाले 12,370 लोगों के खिलाफ 3,143 मुकदमे दर्ज किए गए, जबकि 12,210 लोगों को गिरफ्तार किया गया है। बिना मास्क घूमने वाले 40,850 लोगों का चालान कर चवालीस लाख अठारह हजार आठ सौ रुपए का अर्थदंड वसूला गया। नोएडा पुलिस के साल भर के चालान का आंकड़ा देखें तो पुलिस ने छह लाख छह हजार एक सौ ग्यारह वाहनों का चालान काटकर उनसे करीब चार करोड़ चौसठ लाख रुपए का अर्थदंड वसूला है। आईपीएल 2021 के 26वें मुकाबले में पंजाब किंग्स ने रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर को 34 रनों से करारी शिकस्त दी। इस हार से कप्तान विराट कोहली काफी निराश है। मैच के बाद उन्होंने टीम में कुछ बदलाव के संकेत दिए। पंजाब से टॉस हारकर पहले खेलने के बाद 20 ओवर में 5 विकेट पर एक उनासी रन बनाए थे। इसके जवाब में कोहली की आरसीबी निर्धारित ओवरों में आठ विकेट पर 145 रन पर ही सिमट गई। पंजाब के लिए उनके कप्तान केएल राहुल ने इक्यानवे रनों की नाबाद पारी खेली। वहीं क्रिस गेल ने 24 गेंदों में ताबड़तोड़ 46 रन बनाए। इसके बाद बैंगलोर की तरफ से कोई भी बल्लेबाज बड़ी पारी नहीं खेल सका। उनके लिए विराट कोहली ने सबसे ज्यादा 35 रन बनाए। कोहली ने मैच के बाद कहा कि उनकी शुरुआत अच्छी रही थी, लेकिन हम पांच विकेट लेकर वापसी कर ली थी, लेकिन हमने अंत में कुछ ज्यादा रन दे दिए। 160 तक का स्कोर चेंज हो सकता था। हम बल्लेबाजी में बड़ी साझेदारी नहीं कर पाए। हमें अगले मुकाबले में कुछ बदलाव करने होंगे। टीम का कॉम्बिनेशन ऐसा है कि रजत को नंबर तीन पर बैटिंग करने भेज रहे हैं। रजत अच्छे बल्लेबाज है, लेकिन आज उनका दिन अच्छा नहीं रहा था। आज यानी कि जो छब्बीसवां मुकाबला आईपीएल का हुआ है उसमें फिलहाल के लिए इतना ही। आप बने रहिए Newsworldindia के साथ।